तो इस प्रकार से जगह जगह जमीनों के ऊपर कब्जे किए गए हैं और जगह भ्रष्टाचार ही भ्रष्टाचार, आप कहीं भी हाथ डालोगे वहाँ कांग्रेस का काला भ्रष्टाचार आपको नजर आएगा। तो इसलिए रणनीति तैयार की है। वो रणनीति का खुलासा तो मैं आपके सामने नहीं करूंगा, परंतु हम निश्चित रूप से, मैंने पहले भी आपको कहा कि मेवाराम कभी भी अपनी ताकत के बलबूते पे नहीं जीते। पहली बात तो मैं खारिज करता हूं इसको। वो केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी के वोटों के बलबूते पे जीते, कांग्रेस के पास वोट भी नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं TEJAL MEDIA और मैं हूं प्रेमाराम भादु। आज बाड़मेर भाजपा जिले के जिला महामंत्री रणवीर सिंह भादु के साथ हम उनके आवास पर हैं। उनसे पूरी चर्चा करते हैं कि वर्तमान में 2023 के चुनावों को लेकर भाजपा ने क्या तैयारियां कर रखी है और बड़े जिम्मेदारी के पद पर और कर्मठ कार्यकर्ता है, जहां भी पार्टी के कार्यक्रमों को आगे बढ़ाने का जो काम है हमेशा रणवीर सिंह भादु करते हैं और अग्रिम पंक्ति में खड़े रहते हैं। तो रणवीर सिंह जी से धरातल की पूरी जानकारी लेते हैं, क्योंकि घर घर तक कार्य कार्यकर्ता तक पहुंच है रणवीर सिंह भादु की, पूरी चर्चा करते हैं। रणवीर जी नमस्कार।
नमस्कार। TEJAL MEDIA के माध्यम से समस्त जिलेवासियों को, प्रदेशवासियों को मेरा प्रणाम, राम राम, नमस्कार। आपका स्वागत है।
तो रणवीर जी, भाजपा की क्या स्थिति सबसे पहले जिला मुख्यालय की आप बताइए।
जी, जिला मुख्यालय के ऊपर भारतीय जनता पार्टी की वर्तमान में बहुत अच्छी स्थिति है। अच्छी स्थिति मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि एक तो भारतीय जनता पार्टी के संगठन से मैं जुड़ा हुआ व्यक्ति हूँ और बाड़मेर विधानसभा क्षेत्र का पिछले पाँच साल से संगठन का मैं प्रभारी रहा हूँ। बूथ लेवल से लेकर जितनी भी हमारे समितियाँ बनी हैं, चाहे मंडलों की है, मोर्चों की है, सारी समितियाँ मैंने खुद ने जाके हर मंडल पर, हर बूथ पे जाके वो समितियाँ मैंने खुद ने स्वयं ने बनाई है। तो इस कारण से हमारे बाड़मेर विधानसभा क्षेत्र के अंदर आज वर्तमान के अंदर चौंतीस हज़ार हमारे कार्यकर्ताओं की फौज तैयार की है हमने। तो बूथ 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 के ऊपर समिति, मतलब पन्ने के ऊपर बूथ की समिति तो है जो है, हम उससे भी आगे बढ़ गए।
बूथ लेवल तक की।
पन्ने की समिति और पन्ने के साथ साथ हमने पेज की भी समिति बना दी। मतलब एक वोटर लिस्ट में एक पन्ना होता है तो उसके तीस आगे और तीस पीछे साठ वोट होते हैं, परंतु हमने एक पेज की, मतलब पेज के ऊपर तीस वोट होते हैं तो पेज में तीस वोटर्स में भी हमने समिति बना दी है। तो ऐसे करके हर बूथ पे हमने सौ कार्यकर्ताओं की एक समिति हर बूथ पे ऊपर हमारी तैयार हो गई है। पेज समिति, पन्ना समिति और बी एल ए टू और सोशल मीडिया की टीम और उस बूथ की टीम, बूथ की इकाई, बूथ की समिति, ये सब लगाकर एक बूथ के ऊपर हमारे सौ कार्यकर्ताओं की फौज हमने पिछले पाँच साल के अंदर आज की तारीख के अंदर तैयार कर दी है। तो एक तो इन कार्यकर्ताओं की फौज के बलबूते पे, दूसरा माननीय मोदी जी ने जो संपूर्ण देश भर के अंदर जो काम किए हैं इन पिछले पाँच सालों के अंदर, ऐसा कोई घर नहीं है जो केंद्र सरकार की योजना से लाभार्थी नहीं है। कोई घर ऐसा नहीं है, सबके घर के अंदर केंद्र सरकार की योजना का लाभ मिला है। तो उस केंद्र सरकार की योजनाओं के बलबूते पे, कार्यकर्ताओं की फौज के बलबूते पे, और दूसरा पाँच साल में इस कांग्रेस सरकार ने, गहलोत सरकार ने जो जनता के साथ झूठे वादे किए, चाहे वो किसान हो, युवा वर्ग कितना परेशान रहा है इस पाँच साल में, कोई कल्पना नहीं कर सकता। युवाओं की साइकोलॉजी आप रीड करोगे तो देखो कि वो मानसिक रूप से इतना परेशान रहा कि हर भर्ती वो आ, उनकी पेपर लीक के अंदर रद्द कर दी गई। आज बच्चों के ऊपर क्या बीत रही है उनके ऊपर, तो इसलिए युवा बहुत परेशान है, महिलाएं कहीं सुरक्षित नहीं है, महिलाएं परेशान हैं, दलित कहीं सुरक्षित नहीं है, दलित परेशान है, व्यापारी कहीं सुरक्षित नहीं है, वो व्यापारी परेशान है। ये आपके चौथा मीडिया है जो स्तंभ मीडिया ऊपर, उसके ऊपर भी rajasthan के अंदर अनेक घटनाएं हुई है, मारपीट हुई है। हमारे बाड़मेर के अंदर भी मीडिया के ऊपर घटनाक्रम हुए हैं, मारपीट की गई है, जेलों के अंदर ठूंसे गए हैं, उनकी आवाज़ को दबाया गया है। तो इस प्रकार से जगह जगह जमीनों के ऊपर कब्जे किए गए हैं और जगह भ्रष्टाचार ही भ्रष्टाचार, आप कहीं भी हाथ डालोगे वहाँ कांग्रेस का काला भ्रष्टाचार आपको नजर आएगा। तो इसलिए जनता इस बार बदलाव के मूड में है और सब जनता ने यह तय कर लिया कि इस बार कांग्रेस के इस आतंक को खत्म करने के लिए हम भारतीय जनता पार्टी को विजयी बनाएंगे। और मैं पूर्ण रूप से आश्वस्त हूं, मैं जिले का महामंत्री होने के नाते केवल बाड़मेर जिला मुख्यालय विधानसभा सीट की नहीं, मैं बायतू, शिव और चौहटन और बाड़मेर चारों सीटों की ये विश्वास दिलाता हूं कि चारों ही सीटें हमारी प्रचंड बहुमत से भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं के बलबूते पे और माननीय मोदी जी के कार्यों के बलबूते पे जीतेगी।
दर्शक जानना चाहते हैं, क्या पार्टी में इस समय पूर्ण एकता है अंदर खाने?
बिल्कुल एक है भारतीय जनता बिल्कुल एकता है।
पार्टी के अंदर एकता है,
मैं आपको इसका बहुत बड़ा उदाहरण अभी देता हूं। देखिए, टिकट मांगने तक सब लोग टिकट मांगते हैं, उसमें कोई दो राय नहीं है। और टिकट मांगने की वजह से हमारे बाड़मेर विधानसभा जिले के अंदर बायतू विधानसभा क्षेत्र की हमारी जो सीट है, टिकट है, वो उम्मीदवार है हमारे आदरणीय बालाराम जी मूंड साहब को घोषित किया गया है पार्टी ने। तो आपने वहाँ देखा होगा, वहाँ हमारे दो वरिष्ठ परिवार, दो बहुत पूर्व मतलब बीजेपी के धुरंधर परिवार है, वो बरसों से जिन्होंने बीजेपी वहाँ स्थापित की, आदरणीय तगाराम जी का परिवार, चैनाराम जी कड़वासरा और सिगरती जी, और उधर सौ के अंदर जो अमराराम जी का परिवार बहुत प्रतिष्ठित परिवार है, उनके आदरणीय त्रिलोक जी सारण साहब, ये दोनों ही बिना किसी औपचारिकता के आज बालाराम जी के साथ खड़े हैं, तन मन से वो लगे हुए हैं इस पार्टी को विजयी बनाने के लिए। तो बहुत बड़ा संकेत है। इसलिए कहीं बाड़मेर जिले के अंदर किसी भी विधानसभा क्षेत्र के अंदर आपको मनमुटाव देखने को नहीं मिलेगा। टिकट वितरण के बाद सारे दावेदार एक साथ एक ही गाड़ी के अंदर निकलेंगे।
जिला मुख्यालय पर मेवाराम जैन तीन बार के विधायक है और उनको पटकनी देने के लिए क्या विशेष रणनीति आपके पास?
हमने इनके लिए बहुत बड़ी रणनीति तैयार की है। वो रणनीति का खुलासा तो मैं आपके सामने नहीं करूंगा, परंतु हम निश्चित रूप से, मैंने पहले भी आपको कहा कि मेवाराम कभी भी अपनी ताकत के बलबूते पे नहीं जीते। पहली बात तो मैं खारिज करता हूं इसको। वो केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी के वोटों के बलबूते पे जीते, कांग्रेस के पास वोट भी नहीं है। बाड़मेर विधानसभा क्षेत्र के अंदर कांग्रेस के पास चालीस हज़ार से ज़्यादा वोट नहीं है, दो लाख बासठ हज़ार पाँच सौ छप्पन वोटों में से अभी वर्तमान में। तो उनके पास ताकत नहीं थी, उनके हमारी कहीं न कहीं कोई कमजोरी रही होगी, उस वजह से वो जीत पाए हैं। और इस बार सारी जीत का आप देख लेना, सारा गुणा भाग करके और प्रचंड बहुमत से चारों ही विधानसभा क्षेत्रों के अंदर सबसे यदि कहीं प्रचंड जीत भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, वो बाड़मेर सीट जीतेगी, हम निश्चित रूप से जीतेंगे।
मेवाराम जी हमेशा निर्दलीयों के सहारे या भाजपा का मूल वोट बैंक जो बाजार का है उनके सहारे जीतते रहे हैं। इस बार आरएलपी या निर्दलीय अड़ंगा नहीं डालेंगे, आपको उम्मीद है?
बिल्कुल नहीं डालेंगे। बाड़मेर विधानसभा क्षेत्र एक ऐसा क्षेत्र है जहां इस बार सब लोगों ने, जनमानस ने, हर जाति वर्ग धर्म के लोगों ने ये तय कर दिया है कि इस बार मेवाराम जी के अहंकार को तोड़ना है, क्योंकि उनके अंदर ज़बरदस्त अहंकार आ गया है। इतना अहंकार आ गया है कि वो बोलते भी कुछ ध्यान नहीं रखते हैं। हर एक वर्ग को, हर एक जाति को, जितने भी कर्मचारी वर्ग हैं वो आज उनसे दुखी है। चपरासी तक को उन्होंने नहीं बख्शा है, मतलब चपरासी की ट्रांसफर भी उनकी बिना अनुमति के नहीं हो सकती। जितने सरपंच है वो इतने दुखी है इनके कार्यकलापों से, इनके जो इर्द गिर्द चौकड़ी है उनसे आए दिन वो उनको परेशान करते रहते हैं। तो वो चुनाव तक था, आज उनके साथ में एक भी सरपंच इस चुनाव के अंदर खड़ा नहीं रहेगा, एक भी कर्मचारी खड़ा नहीं रहेगा, एक भी वर्ग और व्यापारी खड़ा नहीं रहेगा, क्योंकि व्यापारियों के ऊपर इतनी लूटमार हुई है। इस मंडी से घर जाने वक्त अनेकों घटनाक्रम हुए हैं, व्यापारियों की जमीनों के ऊपर कब्जा करवा लिया गया है। इन्होंने इस नगर परिषद के अंदर इस शहर की हालत ऐसी बना रखी है, पूरी सड़कें इन्होंने तोड़ डाली है, जगह जगह सीवरेज लाइन के अंदर दुनिया भर का इन्होंने भ्रष्टाचार किया है। शहर के अंदर सौंदर्यीकरण के नाम पर इन्होंने बहुत बड़ा भ्रष्टाचार किया है सभी जगह। और आए दिन पिछले पाँच साल के अंदर बरसात के अंदर सारी ये नीचे की बस्तियां जलमग्न हो जाती है। इन्होंने एक दिन भी आके वहाँ मौके पे नहीं गया। हर बार मैं मौके पे पहुँचता हूँ, प्रशासन को अवगत कराता हूँ, उसके बाद वो आते हैं और लोगों का ऊपरी ऊपरी लिपापोती करके और चले जाते हैं। तो इसलिए जनता इस बार इतनी दुखी और तंग आ चुकी है इनकी <clears throat> काले कारनामों से, इनके व्यवहार के कारण। तो इसलिए निश्चित रूप से इस बार प्रत्येक वर्ग में कह रहा हूँ, शहर पूरा उद्वेलित है इस बार। तो मतलब कि कब वोट आए और कब हम इसका हिसाब किताब चुकता करें।
मेवाराम जी ने हर जाति के लोगों को कहीं न कहीं राहत पहुंचाई है, जमीनों का आवंटन किया है, जाट समाज को भी पाँच बीघा जमीन दी है, तेजा जी का सर्कल बनाया है, जाट बेल्ट के सभी सरपंच साथ में। और मेवाराम जी का दावा है कि विकास के ऊपर ठप्पा लगाएंगे, छत्तीस वर्ग के सभी धर्मों के लोग मेरे साथ है, ऐसा मेवाराम जी का दावा है।
देखिए, मैं आपको बता दूं, कहीं भी बाड़मेर जिले के अंदर जितनी भी ये ज़मीनों की घोषणा की है, यदि इनको कांग्रेस पार्टी को ज़मीनें देनी थी तो इनको देनी थी तो पहले देते ना भाई, यदि मन से देना चाहते थे आज से दो साल पहले देखते, हम देखते वास्तव में हाँ इनको जमीन जमीन अलॉटमेंट है। अब तो इनको पता है आचार संहिता लग गई, आचार संहिता तो एक दिन पहले ये जमीनों को कहते हैं आपको यहाँ पट्टा दे रहे हैं, यहाँ जमीन दे रहे हैं, जबकि मौके पर जमीन है ही नहीं। इसका उदाहरण कल ही आपने देखा होगा, लंगारा ग्राम पंचायत के अंदर सारे ग्रामवासी इकट्ठे हो गए और आगे साहब ये जमीन तो हमारी है, क्या है ही नहीं है। तो मतलब ये कहीं जमीन नहीं है, सरकारी जमीन भी इतनी नहीं है तो कहाँ देनी है, केवल लॉलीटो लॉलीपॉप है। इसके चुनाव को देखते हुए इन्होंने इसलिए देखते हैं कि सारे समाज इससे हमारे झूठ से, जबकि तुम्हारा झूठ तो पहले ही बेनकाब हो चुका है कांग्रेस का कि झूठ बोलो और राजनीति करो, राज करो, ये इनकी फितरत रही है पहले भी। तो इस बहाने में, इस झूठे इनके वादों के अंदर इस बार कोई भी समाज नहीं आने वाला। सबको पता है ये वोटों के लिए इन्होंने किया है, यदि देना दिल से चाहते तो दो साल पहले देते।
मेवाराम जी के समर्थकों का, कांग्रेस के लोगों का कहना है कि हमारा विधायक हॉस्पिटल में कोरोना के दौरान था, बीजेपी के लोग तो नजर नहीं आए।
बिल्कुल गलत है, ये सिरे से खारिज करता हूँ। किसने कह दिया नहीं आए? हम लोग खुद थे, हमारे केंद्रीय मंत्री, ऐसा कोई मतलब हर तीसरे दिन यहाँ केंद्रीय मंत्री इस चिकित्सालय के अंदर हम खुद थे, हमारे जिलाध्यक्ष जी थे, पूरी बीजेपी की टीम थी। एक हमारे रमेश सिंह इंदा तो बेचारे मतलब एक महीना तक हॉस्पिटल में घर भी नहीं गए, हॉस्पिटल के अंदर सेवाएं देते रहे थे। मैं खुद हमेशा ही हॉस्पिटल के अंदर सेवाएं देता रहा। ऐसी कोई C S C P S C हमने नहीं छोड़ी बाड़मेर विधानसभा के क्षेत्र की, जिसके अंदर माननीय कैलाश जी ने धनराशि नहीं दी और सारे संसाधन उपलब्ध करवाए और दवाइयाँ उपलब्ध कराई और लोगों के बीच में बीजेपी रही है। किसने कह दिया नहीं रही? उसके
मेवाराम जी का कहना है कि बीजेपी के लोग टिकट नहीं मिलने के बाद में कुछ नेता जो है हमारे संपर्क के अंदर है और बीजेपी में बड़ी टूट होगी, इसके सारे मेवाराम जी बैठे हैं। आपकी पार्टी के अंदर एकता है?
बिल्कुल एकता है। हमारे आपने देखा होगा माननीय कैलाश जी चौधरी जी के नेतृत्व में संपूर्ण rajasthan भर के अंदर इनको संयोजक बनाया है इस कमेटी का, सभी लोगों को। तो इसलिए और बाड़मेर में तो वैसे हमारे माननीय कैलाश जी, हमारे जिलाध्यक्ष जी, हम लोग महामंत्रीगण, पूरे बीजेपी की टीम और जितने भी हमारे दावेदार हैं उन सब से हम लगातार बातचीत करते रहते हैं, उनसे चर्चा करते रहते हैं। तो सबका भाव यही है कि टिकट मांगने तक हम अपनी अपनी प्रयास कर रहे हैं, दौड़ कर रहे हैं और टिकट जिसको भी मिलेगी उसी दिन मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ, आप देख लेना, आज मेरे शब्द को याद रखना, जिस दिन भी जिसके नाम की टिकट की घोषणा होगी उसी दिन शाम को सारे प्रत्याशी आपको उसके घर पे अंदर बीजेपी के मिलेंगे, एक भी बार नहीं रहेगा।
तो आपकी सरकार आ रही है?
बिल्कुल आ रही है, प्रचंड बहुमत से आ रही है, प्रचंड बहुमत से। क्योंकि आप देखो ना, कल इजराइल और उसके फिलिस्तीन के बीच के युद्ध के अंदर मोदी जी ऐसे पहले तो लाए थे रशिया और यूक्रेन के बीच में, आपने देखा होगा हमारे देशवासियों को लेके आए थे युद्ध रुकवाने के बाद में। युद्ध एक पहली ऐसी इतिहास की घटना हुई है, दो देशों के बीच को युद्ध को कोई रुकवाने की ताकत रखता है वो भारत रखता है, भारत के प्रधानमंत्री रखते हैं। और कल भी आपने देखा था, आज उनके सारे सोशल मीडिया पर आपने रात टीवी चैनल्स पे जो ढाई सौ लोग अपने इससे <coughs> इजराइल से आए हैं, उन लोगों को आप दिल से वो दुआएं दे रहे थे मोदी जी को, ये मोदी है उसी वजह से हम आज यहाँ जिंदा आ पाए हैं। और वहाँ से अपने एयरक्राफ्ट के माध्यम से उन लोगों को लेके आना बहुत बड़ी उपलब्धि है। तो इसलिए सारे लोग आज मोदी को, मोदी जी को चाहते हैं और पता है उनको कि मोदी जी है तभी ये राष्ट्र है। तो इसलिए सब लोग राष्ट्र के ऊपर, राष्ट्रवाद के ऊपर, इस भारत के लिए और मोदी जी के लिए भारतीय जनता पार्टी को विजयी बनाएंगे।
आखिरी सवाल, कांग्रेस के लोगों का कहना है कि मोदी जी के नाम के सिवा भाजपा के पास कोई काम की रणनीति नहीं है, गिनाने के लिए काम नहीं है, इसलिए मोदी मोदी के नारे लगाते हैं। कितनी सच्चाई है?
नहीं, मोदी जी के नाम पे क्यों नहीं? मोदी जी जब सारा काम केंद्र सरकार की योजनाओं से, मैं आपको आपके इस चैनल के माध्यम से सभी दर्शकों को अवगत कराना चाहता हूं कि केंद्र की जितनी मोदी जी को पता है कि स्टेट के माध्यम से पैसा जाता है केंद्र सरकार की योजनाओं का। कुछ योजनाएं हैं जो मतलब अस्सी परसेंट केंद्र देता है तो बीस परसेंट राज्य देता है, किसी में तीस परसेंट राज्य देता है, सत्तर परसेंट केंद्र देता है, किसी में फिफ्टी परसेंट देता है। और कुछ योजनाएं मोदी जी ने ऐसी की है कि राज्य सरकारें नहीं देनी है, इसलिए मोदी जी ने सीधी योजनाएं शुरू कर दी। तो उस कारण से जनता को सीधा राहत मिल रहा है। और दूसरी, भाजपा के खुद के पास इतने काम किसने कह दिया? नहीं, ये मोदी जी काम कर रहे हैं, ये कि कोई मोदी जी अकेले, ये पार्टी के सभी लोग मिलकर काम कर रहे हैं, सब जनता को राहत मिल रही है। और इस कांग्रेस के काले कारनामों को समय समय पर भारतीय जनता पार्टी हर प्लेटफार्म पर सड़क से लेकर और सदन तक इनके काले कारनामों को उजागर करती रही है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी को लोग चाहते हैं। आज संपूर्ण प्रदेश भर के अंदर भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड जीते लहर चल रही है अभी भारतीय जनता पार्टी की यहाँ rajasthan के अंदर।
ये थे हमारे साथ रणवीर सिंह जी भादु। रणवीर सिंह जी का जिला महामंत्री भाजपा के होने के नाते कॉन्फिडेंस के साथ बड़ा दावा कि भाजपा की सरकार आ रही है, मोदी जी ने विकास की गंगा बहाई है और कांग्रेस के शासन में नगर पालिका से लगाकर भ्रष्टाचार को उजागर हमेशा भाजपा पार्टी के नेताओं ने किया है और जनता के घर तक, दिल तक भाजपा पहुंची है। आने वाले समय में देखने की बात यह है कि जैसा कि रणवीर सिंह भादु का दावा है कि टिकट मिलने के बाद में भाजपा में सब कुछ अंदर खाने ठीक रहेगा। अगर ऐसा रहता है तो समय बताएगा कि हो सकता है परिणाम भाजपा के पाले में जाए, लेकिन मेवाराम भी निर्दलीय और आरएलपी के सारे गुणा भाग अभी तक कर रहे हैं, उन्होंने अपने पत्ते नहीं खोले हैं। मुख्यालय की दोनों पार्टियों की सीट डिक्लेयर होने के बाद में तय होगा कि आरएलपी क्या खेल करती है, किसके साथ रहती है, या निर्दलियों का सारा किन को मिलता है, किन के चेहरे पर चुनाव की जीत का जो चेहरा है वो बांधा जाता है, कौन घोड़ी चढ़ता है इस सीट से। देखते रहिए TEJAL MEDIA। नमस्कार।
नमस्कार जी।